वेलकम स्टूडेंट्स आज हम हमारी मेधा बुक का पार्ट तीन, चाणक्य की चतुराई, जो पार्ट को पहले हम लोग पढ़ चुके हैं। आज इसको संक्षिप्त रूप से दोहरान करेंगे तथा इसके उपरांत प्रश्न उत्तर करेंगे। एक किसान तीर्थ यात्रा पर जाता है और तीर्थ यात्रा पर जाने से पहले अपना सारा जमा धन अपने मित्र को दे देता है। जब वह तीर्थ यात्रा से लौटता है तो अपने मित्र से अपना जमाधन वापस लेता है, किंतु उसका मित्र उसे धन देने से मना कर देता है और कहता है कि मैं तो आपको जानता ही नहीं। इस आप बीती की घटना को लेकर वह किसान सम्राट चंद्रगुप्त के दरबार में जाता है और उसे अपनी संपूर्ण घटना जो घटित हुई उसे बताता है। सम्राट चंद्रगुप्त अपने महामंत्री चाणक्य को इस समस्या का न्याय करने के लिए कहते हैं। महामंत्री चाणक्य दोनों को अगले दिन दरबार में उपस्थित होने का आदेश देते हैं और जब दोनों मित्र राज्यसभा में उपस्थित होते हैं तो महामंत्री किसान से कहते हैं कि तुमने मंदिर के बाहर किस स्थान पर इसको धन दिया था? किसान कहता है कि मंदिर के बाहर पीपल का पेड़ के नीचे एक चबूतरा बना था, जिस पर मेरा मित्र बैठा था। उस समय ही मैंने इसको धन दिया था। महामंत्री ने कहा, जब तुमने धन दिया था तो तुम्हें किसी ने देखा था? किसान कहता है कि मुझे किसी ने नहीं देखा। तब चाणक्य अपनी बुद्धि के, बुद्धि की चतुराई से कहते हैं कि फिर तो अवश्य आपको पीपल के वृक्ष ने देखा होगा। तुम जाओ और पीपल के वृक्ष को गवाही देने के लिए मेरे पास लेकर आओ। वह बूढ़ा व्यक्ति धीरे धीरे चला जाता है और दो, सुबह से दोपहर होने को आती है, किंतु वह लौटकर नहीं आता। तब उसका मित्र चाणक्य से कहते हैं कि वह मंदिर इतना दूर नहीं है जो उसने सुबह से दोपहर कर दी। अब तक मैं उसके बीस चक्कर लगा सकता था। ज़रूर वह खा पी करके अपने घर पर आराम कर रहा होगा। चाणक्य ने कहा कि फिर तो अवश्य ही तुमने धन लिया है, क्योंकि किसान का मित्र स्वयं अपनी बातों के जाल में फंस चुका था और फिर उसने अपना अपराध भी स्वीकार कर लिया।
जब वह बूढ़ा किसान वापस लौटकर आता है तो महामंत्री चाणक्य से कहते हैं कि पीपल के वृक्ष गवाही देने के लिए मेरे साथ नहीं आया। तब महामंत्री चाणक्य कहते हैं कि पीपल का वृक्ष आया था और गवाही दे करके चला गया, क्योंकि तुम्हारे मित्र ने अपना अपराध स्वीकार कर लिया है। इसलिए बच्चों, हमेशा अपनी बुद्धि के बल पर ही कार्य करना चाहिए और अपने मित्र पर विश्वास करना चाहिए। यही हमें इस कहानी से शिक्षा मिलती है। तो चलिए क्वेश्चन आंसर देखते हैं। पार्ट तीन, चाणक्य की चतुराई। पहले मौखिक प्रश्न होते हैं। इन प्रश्नों के उत्तर बताइए, यानी मौखिक प्रश्न। क्या किसान किसके दरबार में पहुँचा था? किसान किसके दरबार में पहुँचा था? सम्राट चंद्रगुप्त के। ख किसान का नाम क्या था? किसान का नाम रामदास था। ग किसान ने अपने मित्र को कितनी रकम दी थी? पाँच हजार सिक्के। घ पीपल का पेड़ कहाँ था? पीपल का पेड़ मंदिर के बाहर था। लिखित प्रश्न आते हैं सेकंड नंबर पे हमारे। इन प्रश्नों के उत्तर लिखिए। क्या किसान ने अपने मित्र को कब पैसे दिए थे? बच्चों, किसान ने अपने मित्र को कब पैसे दिए थे? किसान ने अपने मित्र को तीर्थ यात्रा पर जाने से पहले पैसे दिए थे। खैर, किसान के मित्र ने दरबार में आकर क्या झूठ बोला? किसान के मित्र ने दरबार में आकर झूठ बोला कि यह बूढ़ा आदमी झूठ बोल रहा है, मैं तो इसे जानता तक नहीं। गै महामंत्री ने गवाही देने के लिए किसको बुलाया? महामंत्री ने गवाही देने के लिए पीपल के पेड़ को बुलवाया। घ किसान के मित्र ने अपना अपराध कब स्वीकार किया? किसान का मित्र स्वयं अपनी बातों के जाल में फंस जाने के कारण अपना अपराध स्वीकार किया।
चाणक्य ने किसके बल पर न्याय कर दिखलाया? चाणक्य ने अपनी बुद्धि के बल पर न्याय कर दिखलाया। Dear students, watch the video properly and write question answer neat and clean. Thanks.